Hello dear student, welcome back my YouTube channel. यहाँ पर हम आपको डिस्कस करेंगे breathing and exchange of gases, जो हमारा पार्ट नंबर फिफ्थ है। जो हमारा पार्ट नंबर है हम फिफ्थ पढ़ रहे हैं। पिछले वाले वीडियो अभी तक हम फोर्थ पार्ट पढ़ चुके हैं, अब यहाँ पर हम पार्ट नंबर फिफ्थ पढ़ रहे हैं। तो transport of gases, transport of gases में हमें ये पढ़ना है क्योंकि जो रेस्पिरेशन में टोटल पाँच स्टेप होते हैं, जो हमने दूसरा पहला स्टेप पढ़ लिया, दूसरा स्टेप, चौथा स्टेप, अब बचा हमारा तीसरा स्टेप और पांचवा स्टेप। जो तीसरा स्टेप होगा हम ट्रांसपोर्ट ऑफ गैस में पढ़ेंगे। रेस्पिरेशन जो तीसरा स्टेप होगा ट्रांसपोर्ट ऑफ गैस में पढ़ेंगे। जो पांचवा स्टेप होगा हम प्लांट फिजियोलॉजी में पढ़ेंगे। ब्लड, ट्रांसपोर्ट ऑफ गैसेस हमेशा ब्लड के द्वारा ही होता है। ब्लड एक ऐसा मीडियम होता है जो गैस का ट्रांसपोर्ट करता है। ब्लड एक ऐसा मीडियम होता है जो गैस का ट्रांसपोर्ट करता है, Oxygen और carbon dioxide गैस। और जिसमें से सत्तानवे परसेंट जो Oxygen होगा वो आरबीसी के थ्रू ट्रांसपोर्ट होगा। जो ब्लड के अंदर जो आरबीसी होगा सत्तानवे परसेंट Oxygen ट्रांसपोर्ट उसी के थ्रू होता है, सत्तानवे परसेंट। और जबकि तीन परसेंट जो Oxygen होगा, तीन परसेंट जो Oxygen होगा वो प्लाज्मा में डिजॉल्व स्टेट में ट्रांसफ़र होता है। अब हम carbon dioxide की बात करें, carbon dioxide बीस से पच्चीस परसेंट जो carbon dioxide होगा वो आरबीसी के द्वारा ट्रांसपोर्ट होता है, और जबकि सत्तर परसेंट जो carbon dioxide होता है बाइकार्बोनेट के रूप में ट्रांसपोर्ट किया कर दिया जाता है। और जो सात परसेंट जो carbon dioxide होगा वो प्लाज्मा में डिजॉल्व स्टेट द्वारा ट्रांसपोर्ट कर दिया जाएगा। carbon dioxide का तीन तरीके से ट्रांसपोर्ट होता है, जबकि Oxygen का दो तरीके से होता है। अब हम पढ़ते हैं ट्रांसपोर्ट ऑफ Oxygen. Oxygen का ट्रांसपोर्ट किस तरह होता है। Oxygen का जो ट्रांसपोर्ट होगा तो जैसे ब्लड ही होता है सबको। देखिए कोई भी गैस होगा, Oxygen हो चाहे carbon dioxide, ब्लड एक ऐसा मीडियम होता है जो क्या करता है, यदि Oxygen है उसको एल्वियोलाई से टिश्यू तक लेके जाएगा ब्लड के माध्यम। ब्लड एक ऐसा माध्यम होता है जो Oxygen को टिश्यू एल्वियोलाई से लेके टिश्यू तक लेके जाएगा। यदि carbon dioxide है तो ब्लड एक ऐसा माध्यम होता है जो टिश्यू से एल्वियोलाई तक लेके आता है। यहाँ पर हम पढ़ेंगे transport of oxygen. Transport of oxygen में जैसे आरबीसी के अंदर हीमोग्लोबिन, जैसे ये मान लीजिए आरबीसी स्ट्रक्चर है, आरबीसी जैसे कपड़े की जो थैला मान लेते हैं हम, एक कपड़े का थैला हम बना लेते हैं छोटा सा, इसे आरबीसी मान लेते हैं। इस आरबीसी के अंदर हीमोग्लोबिन नाम का ऐसे चूरन पाया जाता है, हीमोग्लोबिन नाम का ऐसे चूरन पाया जाता है। फिर कहीं भी अगर यदि आप इसको पानी में उठा कर रखेंगे, कपड़े की जो थैला यदि हम पानी में उठा रखते हैं, पूरा कपड़ा हमारा लाल कलर हो जाएगा, क्योंकि इसमें आयरन जो होता है लाल कलर होता है, चूरन इसमें पाए जाएंगे। बस यही हमारे सिस्टम ही होगा। ब्लड मान ले हम पानी मान लेते हैं, पानी को हम ब्लड मान लेते हैं, और जो आरबीसी जो कपड़े के जो थैला हमने बनाया वो आरबीसी है और जो हमने चूरन बताया वो हीमोग्लोबिन है। तो उठा के जैसे ब्लड में रखेंगे तो ब्लड इसलिए हमारा लाल कलर होता है, यही कारण होता है। जो आरबीसी के अंदर हीमोग्लोबिन पाया जाता है और हीमोग्लोबिन जो होता है red colour iron current iron containing pigment होता है। हीमोग्लोबिन जब Oxygen के साथ, हीमोग्लोबिन Oxygen के साथ जब बाइंड करता है वो रिवर्सिबली मैनर में बाइंड करता है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। रिवर्सिबली मैनर में बाइंड करता है जो ऑक्सी हीमोग्लोबिन का फॉर्मेशन होता है। कहते हैं जो प्रत्येक हीमो, प्रत्येक जो एक हीमोग्लोबिन जो मालिक्यूल होगा वो मैक्सिमम Oxygen के चार मालिक्यूल के साथ बाइंड कर सकता है। और जो हीमोग्लोबिन और जो Oxygen जो इनका जो बाइंडिंग होगा मुख्य रूप से रिलेट कर दिया जाएगा पार्शियल प्रेशर ऑफ Oxygen के द्वारा। और जब पार्शियल प्रेशर, जब बाइंडिंग हिम Oxygen और हीमोग्लोबिन के बीच में जब बाइंडिंग हुआ तो उस समय इसका जो मेजर फैक्टर जो होगा अफेक्ट डालेगा partial pressure of carbon dioxide होगा और हाइड्रोजन आयन होगा और टेम्परेचर होगा। तीन ही जो फैक्टर होते हैं जो बाइंडिंग में काफ़ी ज़्यादा प्रभावित करते हैं या इंटरफेयर करते हैं। भाई सही बात है, क्योंकि हम आपको एक कॉन्सेप्ट सिखा रहा हूँ। जैसे हीमोग्लोबिन को हम मान लेते हैं मम्मी, हीमोग्लोबिन को हम मम्मी मान लेते हैं और Oxygen को हम क्या मान लेते हैं छोटा बेटा, और carbon dioxide को बड़ा बेटा। जब छोटा बेटा मम्मी की गोद में बैठेगा तो जलन किसको हो रहा है, बड़े बेटे को हो रहा है। जब बड़ा बेटा मम्मी की गोद में बैठेगा तो छोटा बच्चा दुश्मन इसका होगा। यही ये कॉन्सेप्ट हमें थ्योरी दिमाग में रखना है। जब हीमोग्लोबिन Oxygen के साथ बाइंड करेगा तो इसमें इसका दुश्मन होगा carbon dioxide, hydrogen and temperature. और जब हीमोग्लोबिन carbon dioxide बड़े बेटे के साथ, मम्मी हीमोग्लोबिन नाम की जो मम्मी होगा, हीमो carbon dioxide बड़े बेटे के साथ जब जुड़ेगी, अपनी गोद में बैठाएगी, तो उस समय इसका जो दुश्मन होगा जो छोटा भाई होगा, पार्शियल प्रेशर ऑफ Oxygen होगा। बस यही हमें कॉन्सेप्ट सीखना है, वही हमने कॉन्सेप्ट आपको बताया है। यहाँ पर क्या है लिखा है, यदि हम percentage saturation haemoglobin with oxygen का प्लाट हम करें पार्शियल प्रेशर ऑफ Oxygen के रिस्पेक्ट में, तो हमें सिग्माइड कर्व प्राप्त होता है। और जो सिग्माइड जो कर्व होगा, ये सिग्माइड कर्व है, और ये जो सिग्माइड कर्व है वाई एक्सिस में क्या होगा, ये वाई एक्सिस है, वाई एक्सिस में percentage saturation of haemoglobin with oxygen, और जबकि एक्स एक्सिस, एक्स एक्सिस में हो जाएगा, ये एक्स एक्सिस है, और एक्स एक्सिस में हो जाएगा पार्शियल प्रेशर ऑफ Oxygen होगा। उनके बीच जो कर्व हमें प्राप्त होता है सिग्माइड कर्व प्राप्त होता है। और सिग्माइड कर्व कैसा शेप होता है, एस शेप होता है।
काफ़ी ज़्यादा NEET में क्वेश्चन पूछा गया है। जो कर्व हमें प्राप्त होता है, इस कर्व को हम क्या कहते हैं, ऑक्सीजन डिसोसिएशन जो कर्व कहते हैं। जो हमें कर्व प्राप्त, जो ये ऑक्सीजन जो डिसोसिएशन जो कर्व होता है, ये हमें ऑक्सीजन और हीमोग्लोबिन की जो बाइंडिंग हो रहा है, इसके फैक्टर का क्या प्रभाव के बारे में हमें पता लगाया जा सकता है कि partial pressure of carbon dioxide का क्या प्रभाव डालता है, हाइड्रोजन आयन का क्या प्रभाव डालता है और टेम्परेचर का क्या प्रभाव डालता है। इस ग्राफ से हमें ये पता चलता है। सही बात है, क्योंकि ये हीमोग्लोबिन नाम की जो मम्मी, ऑक्सीजन जो छोटा बेटा जब अपनी गोद में बैठाएगा तो उसका दुश्मन होगा बड़ा भाई। तो बड़ा भाई कौन है? Partial pressure of carbon dioxide होगा, हाइड्रोजन आयन होगा और टेम्परेचर होगा। अब हम एल्वियोलाई साइड में अगर देखें, यदि हम एल्वियोलाई साइड में हम देखें, एल्वियोलाई साइड में पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन ज़्यादा होता है, एक सौ चार एम एम एच जी होगा, जबकि partial pressure of carbon dioxide low होता है। और जब partial pressure of carbon dioxide low होगा तो हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन भी लो होगा और टेम्परेचर भी लो होगा। और जब टेम्परेचर लो होगा तो हम कह रहे हैं कि जब हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन जहाँ पर लो होता है और वहाँ पर इस पीएच ज़्यादा होगा, क्योंकि हाइड्रोजन आयन और पीएच दोनों इन्वर्स रिलेशन होगा। अगर हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन कम होगा और पीएच ज़्यादा होगा, तो ये सब क्या, ये सब होते हैं favourable for the formation of oxyhaemoglobin. ये सब जितने भी फैक्टर होते हैं, यदि हाई ऑक्सीजन होगा पार्शियल प्रेशर और जबकि low carbon dioxide partial pressure होगा, लेसर हाइड्रोजन आयन होगा, लोअर टेम्परेचर होगा और पीएच हायर होगा, तो क्या होगा, ऑक्सी हीमोग्लोबिन का फॉर्मेशन के लिए फैक्टर ये फेवरेबल होंगे। और जबकि टिश्यू साइड में यदि हम देखें, यदि हम टिश्यू साइड में हम देखें, इन सब का पूरा उल्टा हो जाता है। टिश्यू साइड में क्या होगा, ऑक्सीजन लो हो गया, क्योंकि अब यहाँ पर छोटा बेटा मम्मी गोद में नहीं बैठेगा। बस ये दिमाग को रखिए, टिश्यू साइड में छोटा बट जो ऑक्सीजन मतलब नाम का जो छोटा बेटा होता है, हीमोग्लोबिन नाम की मम्मी की गोद में नहीं बैठेगा। टिश्यू साइड में बड़ा बेटा मम्मी की गोद में बैठेगा तो उस समय इसका दुश्मन होगा छोटा भाई। तो टिश्यू साइड में क्या होगा, लो ऑक्सीजन पार्शियल प्रेशर होगा, और जबकि partial pressure of carbon dioxide ज़्यादा होगा। अगर partial pressure of carbon dioxide ज़्यादा हो गया तो क्या होगा, हायर हाई होगा hydrogen ion concentration, higher temperature होगा। यदि हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन ज़्यादा होगा तो उस समय क्या होगा, पीएच कम होगा। ये टिश्यू साइड में होगा। और जब टिश्यू साइड में क्या होगा, टिश्यू साइड में क्या होगा, जो ऑक्सीजन मम्मी की गोद में बैठा था, अब यहाँ पर क्या होगा, डिसोसिएशन। अब यही ऑक्सी हीमोग्लोबिन का टिश्यू साइड में क्या होता है, डिसोसिएशन हो जाएगा। जब ये डिसोसिएशन हो गया, ये क्लियरली ये हमें बताता है कि, ये हमें क्लियर करता है कि ऑक्सीजन जो होता है वो हीमोग्लोबिन लंग सरफेस या एल्वियोलाई में जाके जुड़ता है। कहने मतलब जो छोटा बेटा मम्मी की गोद में एल्वियोलाई किस एल्वियोलाई में जुड़ जाता है, और जैसे टिश्यू साइड में पहुंचता है तुरंत अपनी मम्मी अपने गोद से छोटे बेटे को उतार देती है टिश्यू साइड में। उस समय क्या होगा, जो बड़ा बेटा है वो अपनी मम्मी की गोद में बैठ जाएगा।
वही लिखा है, Oxygen बाइंड करता है हीमोग्लोबिन से एल्वियोलाई या लंग सरफेस पे, और जबकि टिश्यू साइड में डिसोसिएट कर दिया जाएगा, Oxygen और हीमोग्लोबिन एक दूसरे से जुदा हो जाते हैं, मम्मी अपनी गोद से बेटे को अपने उतार देता है। और उसी प्रकार हम देखते हैं कि एवरी हंड्रेड एम एल, प्रत्येक हंड्रेड एम एल ऑक्सीजनेटेड ब्लड जिसमें से पाँच एम एल Oxygen टिश्यू को दे दिया जाएगा under the normal physiology condition. कहने का मतलब है हंड्रेड एम एल ऑक्सीजनेटेड ब्लड को पाँच एम एल Oxygen टिश्यू को दे दिया जाएगा नॉर्मल फिजियोलॉजी कंडीशन के लिए। और हम ये समझते हैं कि हंड्रेड एम एल जो Oxygen होगा उसमें बीस एम एल जो होता है Oxygen होता है। हंड्रेड एम एल ऑक्सीजनेटेड ब्लड में बीस एम एल Oxygen होगा, उसमें से पाँच एम एल जो Oxygen होगा वो टिश्यू को दे दिया जाएगा नॉर्मल फिजियोलॉजिकल कंडीशन में, कंडीशन के लिए। अब हम पढ़ते हैं transport of gas. Transport of gas में काफ़ी ज़्यादा ये भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से NEET में क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा आते रहते हैं। Transport of gas, transport of gas में जो 20 से 25 परसेंट जो इसमें देखिए तीन तरीके से carbon dioxide का ट्रांसपोर्ट होगा। कैसे? 20 से 25 परसेंट जो carbon dioxide होगा वो हीमो आरबीसी के अंदर जो हीमोग्लोबिन होता है उसके थ्रू ट्रांसपोर्ट होता है। और जब carbon dioxide हीमोग्लोबिन से जाके जुड़ता है तो जाके कार्बामिनो हीमोग्लोबिन का फॉर्मेशन होता है। और ये जो कार्बामिनो हीमोग्लोबिन का जो फॉर्मेशन हो रहा है ये बाइंडिंग रिलेट कर दिया जाएगा partial pressure of carbon dioxide से। और उस समय मेजर, क्योंकि जब हमने यही बताया था क्योंकि carbon dioxide बड़ा बेटा है और हीमोग्लोबिन नाम की मम्मी है, जब बड़ा बेटा अपने मम्मी की गोद में बैठेगा उस समय उसका दुश्मन छोटा भाई होगा। यहाँ पर वही लिखा है पार्शियल प्रेशर ऑफ Oxygen जो मेजर फैक्टर होगा, क्योंकि उस समय जो छोटा भाई सबसे ज़्यादा इसका दुश्मन होगा कि हीमोग्लोबिन और carbon dioxide के बीच में बाइंडिंग सबसे ज़्यादा इफेक्ट डालेगा। Partial pressure of oxygen major factor होता है जो बाइंडिंग हीमोग्लोबिन और Oxygen, हीमोग्लोबिन और carbon dioxide के बीच में बाइंडिंग को सबसे ज़्यादा प्रभावित करता है। यदि हम टिश्यू साइड में यदि हम देखें, टिश्यू साइड में यदि हम बात करते हैं, टिश्यू साइड में क्या होगा, partial pressure of carbon dioxide ज़्यादा होगा, 45 होगा, जबकि टिश्यू साइड में पार्शियल प्रेशर ऑफ Oxygen कम होता है। अब यही कारण है जब टिश्यू साइड में पार्शियल प्रेशर carbon dioxide ज़्यादा होने की वजह से पार्शियल और जाके हीमोग्लोबिन carbon dioxide साथ बाइंड कर जाता है, हीमोग्लोबिन जाके carbon dioxide से बाइंड कर जाता है। और जबकि एल्वियोलाई साइड में यदि हम देखें, एल्वियोलाई साइड में छोटा बेटा मम्मी की गोद में बैठेगा, मतलब Oxygen हीमोग्लोबिन साथ बाइंड करता। क्यों? क्योंकि जो होती है एल्वियोलाई साइड में पार्शियल प्रेशर Oxygen का ज़्यादा होता है और पार्शियल प्रेशर carbon dioxide का लो होता है। और यही कारण है कि टिश्यू एल्वियोलाई साइड आते ही जो कार्बामिनो हीमोग्लोबिन का क्या होता है, डिसोसिएशन स्टार्ट हो जाता है। यही कारण है कि एल्वियोलाई साइड आते ही carbon dioxide मम्मी की गोद से अलग हो जाता है। यही कारण होता है कार्बन कार्बामिनो हीमोग्लोबिन जो होता है उसका डिसोसिएशन हो जाता है एल्वियोलाई की साइड में, और एल्वियोलाई साइड में यदि carbon dioxide का डिसोसिएशन होगा, अब वही carbon dioxide एल्वियोलाई के पास पहुंच जाएंगे तो रेस्पिरेशन में एक्सपायरेशन स्टेप द्वारा carbon dioxide को हम अपनी बॉडी से बाहर निकाल देते हैं। वही लिखा है कि carbon dioxide हीमोग्लोबिन से जब बाइंड करेगा टिश्यू साइड पे और जाके एल्वियोलाई में उसे डिलीवरी कर दिया जाएगा। और आरबीसी के अंदर बहुत ज़्यादा मात्रा में एक एंजाइम पाया जाता है जिसका नाम कार्बोनिक एनहाइड्रेज होता है, और यही कार्बोनिक एनहाइड्रेज स्मॉल क्वांटिटी में प्लाज्मा में पाया जाता है। और कार्बोनिक जो एनहाइड्रेज जो एंजाइम होता है ये क्या करता है, carbon dioxide plus water, carbon dioxide plus water carbonic anhydrase के प्रेजेंट में कार्बोनिक एसिड में चेंज होगा H two C O three. अब यही H two C O three carbonic anhydrase enzyme की उपस्थिति में बाइकार्बोनेट और हाइड्रोजन आयन में चेंज हो जाएगा। और यही जो बाइकार्बोनेट के रूप में सत्तर परसेंट carbon dioxide का ट्रांसपोर्ट, सत्तर परसेंट carbon dioxide का जो ट्रांसपोर्ट होगा बाइकार्बोनेट के रूप में होता है। अब यही लिखा है कि टिश्यू, टिश्यू साइड में, टिश्यू साइड में क्या होगा, पार्शियल प्रेशर carbon dioxide का ज़्यादा होगा, वही हमने बता रहा हूँ बार बार। टिश्यू साइड में क्या होगा, बड़ा बेटा carbon dioxide होगा, हीमोग्लोबिन मम्मी के गोद में जाके बैठ जाएगा। और टिश्यू साइड में वही लिखा है, टिश्यू साइड में पार्शियल प्रेशर carbon dioxide ज़्यादा होता है due to the catabolism. Catabolism की वजह से टिश्यू साइड में carbon dioxide का पार्शियल प्रेशर ज़्यादा होता है, और यही कारण होता है कि carbon dioxide ब्लड में चले जाते हैं आरबीसी और प्लाज्मा में, और जाके carbon dioxide जब आरबीसी और प्लाज्मा में जब carbon dioxide जाएंगे तो carbon dioxide plus water दोनों आपस में रिएक्शन करके बाइकार्बोनेट बनाएंगे और हाइड्रोजन आयन बनाएंगे। अब जबकि एल्वियोलाई की साइड में दी हम देखें, एल्वियोलाई की साइड में partial pressure of carbon dioxide low होता है और ये रिएक्शन होगा तुरंत अपोजिट डायरेक्शन में चला जाएगा। यहाँ पर जो रिएक्शन होता है ये अपोजिट डायरेक्शन में चलना स्टार्ट हो जाता है। एल्वियोलाई साइड में क्या रिएक्शन अपोजिट डायरेक्शन में हो जाएगा, रिएक्शन ये रिवर्स हो जाएगा। अब यही बाइकार्बोनेट जो ion plus hydrogen ion change हो जाएगा H two C O three में, फिर H two C O three change हो जाएगा carbon dioxide plus water में चेंज हो जाएगा। एल्वियोलाई साइड में carbon dioxide वाटर एक दूसरे से अलग हो, अलग हो जाएंगे। यही लिखा है एल्वियोलाई साइड में पार्शियल प्रेशर आप carbon dioxide लो होता है, reaction proceed the opposite direction चला जाएगा और फॉर्मेशन हो जाएगा carbon dioxide और वाटर बन जाएंगे। और यही कारण है कि carbon dioxide को बाइकार्बोनेट, बाई carbon dioxide को टिश्यू साइड से बाइकार्बोनेट के रूप में ट्रैप होता है और एल्वियोलाई में जाकर रिलीज कर दिया जाएगा। अभी हमने ये भी बताया था कि टिश्यू में बाइकार्बोनेट के रूप में यही हमने दिखा रहा है स्ट्रक्चर। यहाँ पर देखिए टिश्यू साइड में क्या होगा, carbon dioxide बाइकार्बोनेट के रूप में ट्रैप हो रहा है, फिर कार्बोनिक एसिड में चेंज होगा H two C O three, alveoli side में carbon dioxide वाटर एक दूसरे से अलग हो जाएंगे। यही लिखा है थ्योरी में।
यही लिखा है कि एल्वियोलाई साइट में क्या, यहाँ पर लिखा है carbon dioxide बाइकार्बोनेट के रूप में ट्रिप कर जाएंगे टिश्यू लेवल पे और इनको एल्वियोलाई में पहुँचा दिया जाएगा और वहाँ से carbon dioxide को रेस्पिरेशन प्रोसेस, रेस्पिरेशन के एक्सपायरेशन स्टेप द्वारा बाहर निकाल दिया जाएगा। कहते हैं कि जो एवरी हंड्रेड एम एल डीऑक्सीजनेटेड जो ब्लड होगा, चार एम एल जो carbon dioxide एल्वियोलाई को दे दिया जाता है। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट NEET में कई बार पूछा गया है कि हंड्रेड एम एल ऑक्सीजनेटेड ब्लड चार एम एल carbon dioxide alveoli को डिलीवर कर दिया जाएगा। अब हम, हम आपको नेक्स्ट सिस्टम में पढ़ाएंगे, ज़्यादा नहीं है, लास्ट पार्ट हमारा चल रहा है, पार्ट नंबर हम सिक्स पढ़ रहे हैं। पार्ट नंबर सिक्स में इसमें हम रेगुलेशन ऑफ रेस्पिरेशन पढ़ाएंगे और इसमें हम आपको डिसऑर्डर ऑफ रेस्पिरेटरी सिस्टम पढ़ाएंगे। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। देखिए रेगुलेशन कई बार पूछा गया है, यहाँ से कई बार क्वेश्चन आया है रेगुलेशन ऑफ रेस्पिरेशन और डिसऑर्डर ऑफ रेस्पिरेटरी सिस्टम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, एम्फाइसीमा से बार बार क्वेश्चन आते रहते हैं। अब हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जो हमारा पार्ट नंबर सिक्स होगा, लास्ट पार्ट हमारा होगा रेस्पिरेटरी एंड गैस एक्सचेंज का। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। अभी हमारा crash course हम वीडियो अपलोड कर रहे हैं यूट्यूब पे, जैसे हमारा crash course वीडियो अपलोड हो जाएगा तो हम आपको एन सी ई आर टी एक एक हम चैप्टर पढ़ाएंगे, डिटेल हम पढ़ाएंगे, उस समय हम स्ट्रक्चर भी बताएंगे और एक एक लाइन हम आपको आज से भी समझाएंगे। Thanks for watching.